हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पुट्टी की गई वॉल पर हम Wall Primer किस तरह से लगा सकते हैं और उसके लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ पेंट ब्रश। ये चार इंच का हमारे पास पेंट ब्रश है और उसके साथ में मैं यूज़ करने वाला हूँ कॉटन रोलर। आप चाहो तो स्पंज रोलर भी यूज़ कर सकते हो, पर मैं अभी कॉटन रोलर का यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि ये कॉटन रोलर में मटेरियल ज़्यादा सोखता है, यानी कि इसकी जो डिपिंग कैपेसिटी है ना मटेरियल पकड़ कर रखने की, वो ज़्यादा होती है। तो उसके कारण हमारा जो Wall Primer रहता है वो अच्छे से इसके ऊपर सूखता है और कवरेज ज़्यादा देता है। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ये आप देख सकते हो ना, दो कोट वॉल पुट्टी की है, इसे किस तरह से करते हो और उसके बाद सैंडिंग करने का बेस्ट तरीका क्या है, ये सब आपको जानना है तो ऊपर यहीं कहीं पे मैं आई बटन में वो वीडियो शो हो रहा होगा, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो कि अच्छे से किस तरह से वर्क कर सकते हैं। तो चलो ये वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों हमने पहले से ये डब्बे के अंदर प्राइमर बना के रखा है। अगर आपको प्राइमर किस तरह से बनाना है वो नहीं पता है, पेंट किस तरह से बनाना है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप पूरा सीख सकते हो। वैसे यहाँ पर आप देखो दोस्तों, पहले से मैंने बना के रखा है, तो इसके अंदर पानी और जो प्राइमर है ना वो अलग अलग हो चुका है थोड़े टाइम पड़े रहने के कारण। तो इसे हम अच्छे से मिक्स करने के लिए इस तरह से डंडा ले लेना है और फिर अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहो तो पेंट ब्रश भी यूज़ कर सकते हो। इस तरह से अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। और दोस्तों एक और बात बताना चाहूँगा, इसके अंदर थोड़ा वाइटनेस रहे इसके लिए मैंने इसके अंदर वायलेट थिनर ऐड किया है, क्योंकि जो प्राइमर आता है वो थोड़ा ऑफ वाइट यानी कि क्रीमिश कलर पे आता है, तो उसके लिए वो उतना ब्राइट नहीं दिखता है। पर इतना ब्राइट दिखने के लिए मैंने इसके अंदर वायलेट थिनर ऐड किया है थोड़ा सा, तो इसकी वजह से ये ब्लूइश वाइट दिख रहा है। अब हम इसके ऊपर लगाना स्टार्ट करते हैं ये ब्रश की मदद से।
देखो दोस्तों, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था ना ब्रश का किस तरह से यूज़ करना है। तो ब्रश को आगे वाला पॉइंट है ना, बाल्टी में पहले आपको डिप करके फिर दिखाता हूँ। इतना इतना ही ज़्यादा नहीं, इतना ही हमें प्राइमर लेना है और इस तरह से पूरा जो हमारा एजिस है ना वहाँ पे इस तरह से कवर कर लेना है, यानी कि बाजू की दीवार या फिर और कुछ बिगड़े नहीं। ऐसे तो पुट्टी की, की दीवार पे क्या ही बिगड़ने बिगड़ने वाला है, पर फिर भी हमें ध्यान रखना होता है क्योंकि बार ऐसा होता है ना कि हम रीपेंटिंग करते हैं तो वहाँ पे पुराना कलर हो सकता है, इसको उसके लिए इस तरह से पहले आजू बाजू के जितने भी कवर है वो कर लेना है हमें इस तरह से, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मैं भी कर रहा हूँ। और दोस्तों एक बात और ध्यान में रखनी है कि आप जो ब्रश चलाओ ना वो एक ही डायरेक्शन में चलाओ, यानी कि सीधा चला रहे हो तो सीधा चलाओ, आड़ा आड़ा टेढ़ा चला रहे हो तो उसी हिसाब से, यानी कि हॉरिजॉन्टल वर्क कर रहे हो तो ब्रश को हमेशा हॉरिजॉन्टल ही पूरी दीवार को करो और वर्टिकल कर रहे हो तो वर्टिकल ही करो।
दोस्तों ब्रश का काम ऑलमोस्ट इतना ही होता है। अगर आप चाहो तो इसे आगे ब्रश से कर सकते हो, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा वहाँ पे स्पंज रोलर या फिर कॉटन रोलर का यूज़ करो। और अगर स्पंज रोलर के बजाय कॉटन रोलर यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। जैसे कि मैं अभी ये आपको कॉटन रोलर से करके दिखा रहा हूँ, क्योंकि कॉटन रोलर के अंदर मटेरियल ज़्यादा आता है।
और इसको यूज़ करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है, जो हमारा पेंट है ना उसके अंदर पूरा डीप कर देना है और अच्छे से जो इसके कलर है ना वो ऐसे गिरना बंद हो जाए वहाँ तक रखना है और फिर इसे अच्छे से ऊपर से नीचे की तरफ करना स्टार्ट करना है। ये एक तरीका होता है लगाने के लिए, तो इसे ऊपर से नीचे की तरफ इस तरह से करना है। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि जो कॉटन रोलर है उसकी कवरेज कितनी होती है ब्रश के मुकाबले, क्योंकि इसमें ऐसा होता है ना कि हम ब्रश करें तो उस पर तीन चार बार खींचे उतने में ही ये हमारा एक बार में कवर कर देता है। और इसके कारण होता है कि कॉटन रोलर के अंदर मटेरियल ज़्यादा यूज़ होता है, इसके अंदर मटेरियल ज़्यादा पकड़ के रखता है इसके वजह से। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ब्रश है ना यहाँ पर और ऊपर वाला पट्टा हमने तीन बार ब्रश डिप किया था तब हुआ है, और एक ही बार में हमने ये एक दो तीन जितना पट्टा अच्छे से कवर कर दिया, यानी कि एक बार डिप करने पर हमने तीन से चार बार ब्रश से यूज़ किया था वो कवर कर लिया है। अभी मैं आपको पूरी जगह पे और फिर से करके दिखा देता हूँ। दोस्तों देखो इस तरह से कॉटन रोलर से करना है और यही तरीका पूरा यूज़ करके हमें सब जगह पे अच्छे से कवर कर लेना है। दोस्तों एक बात और मैं बताना चाहूँगा, स्पंज रोलर आप यूज़ कर रहे हो तो वो स्मूथ वॉल होनी चाहिए, जैसे कि ये पुट्टी वाली जगह है वहाँ पे आप स्पंज रोलर का यूज़ करके करना चाहो तो कर सकते हो, पर अगर एक्सटीरियर वॉल है तो वहाँ पे आपको कॉटन रोलर ही यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि वो उबड़ खाबड़ जगह होती है, वहाँ पे स्पंज रोलर नहीं चलता है, वो टूट जाता है। इसीलिए मैं आपको बताता हूँ कि ऐसी कोई जगह है तो वहाँ पे हमें इस तरह का कॉटन रोलर यूज़ करना है। और कॉटन रोलर का फ़ायदा भी है क्योंकि उसके अंदर मटेरियल ज़्यादा यूज़ होता है, स्पंज रोलर में उतना ज़्यादा मटेरियल सोखता नहीं है, इसलिए कवरेज भी कम आती है। तो चलो अभी हम जल्दी जल्दी पूरी वॉल को अच्छे से कवर कर लेते हैं।
तो दोस्तों जैसे कि मैंने बताया, ये तरीका यूज़ करके आप अपने घर पे Wall Primer या फिर पेंट अच्छे से कर सकते हो। और I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पूरा पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और हो सके तो अपने दोस्तों का शेयर भी करना। और ऐसे ही कोई भी पेंटिंग रिगार्डिंग आपके मन में टॉपिक या फिर कोई सवाल है तो मुझे कमेंट में पूछना, मैं उसके आ, मतलब जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। मिलते ही कोई ऐसे ही पेंटिंग रिगार्डिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।